जैमात अदी, बीटी इस पिछवन में आप सभी काफिट से दिल से स्वागत है तो आपके लिए Celtic Spread है आप यदि मंतली Celtic Spread Cross Cross Celtic Spread Cross इस Spread का नाम है Celtic Spread Cross तो आप यदि मंतली चाहते हैं कि आपको guidance मिले तो आप मुझे WhatsApp कर सकते हैं अपना नाम, अपना वर्द क्योंकि यह मैं Swamp पर मन्त अपने लिए Swamp निकालती हूं और यदि आपने देखा होगा कि नया चनल जो अभी इस वक्त में बना हुआ है जून के मन्त में तो यह मुझे बाबाजी की क्रिपर से माता जी की क्रिपर से guidance प्राक्त होते हैं उसके रुसार और मेरे close one के लिए और चितने भी लोग हैं जो मंतली reading लेते हैं यह spread आपको काफी powerful spread होता है इसमें आपको एक एक स्थान से आपको guidance मिलता है कि घर की स्थिती कैसी है आपको क्या guidance follow करना चाहिए तो यह आप लोगों के लिए अभी इस वक्त में क्या आने वाला है हम देखते हैं आप अच्छे से प्रणाम कर लिजिए आप जीन भी प्रमातमाची किस रूप को मानते हैं आप प्रणाम कर लिजिए हम सबसे पहले आपके लिए देखेंगे रूप issue इस वक्त में क्या है आपके लिए तो थीक है कुछ लोगों के लिए और आपके लिए जो रूत ही हो है बोहँ है जे यहां पर मैं जो चीजें रही हूं तो है आक में तो आप किसी दू जोगों के बीच कि अब जब बात कहें रहे हैं या आप अपने Premier सब्सक्राइब में आपको ऐसा लग रहा है कि कोई जगह आपको मतलब अच्छा फील नहीं हो रहा है किसी जौब प्रोफेसल में आपको लग रहा है, आपको स्वीच करना चाहिए, पर क्या स्वीच करने के बाद आपको कुछ और मिलेगा, ऐसा कुछ आपके मायन में चल रहा है तो एक जगलिंग वाली इस्थिति है एक कनफ्यूजन वाली इस्थिति है दूसरी बात मुझे ऐसा भी लग रहा है कि आप में से कुछ लोगों के लिए आने वाले समय में आप रियूनियन में आने वाले हैं आप अपने सोल में से मिलने वाले हैं जो कुछ भी आपके लाइफ में निगेटिविटी थी जो कुछ भी कार्मी किस्थिति थी किसी के जैलेसी थी तो 6 नमबर तो ये 6 जून के बाद कुछ आपने अपने अपने उपर वर्ट किया है जो मुझे यहाँ पर नजर आ रहा है रूट इससू मुझे यह लग रहा है आपके परस्नल लाइफ का आपके प्रोफेस्नल लाइफ का ठीक है अब हम देखते हैं रिसेंटली पास्ट में आपके लिए क्या है ठीक है रिसेंटली पास्ट में क्या था तो recent बिल्कुल आप देख सकते थर्ड स्थिति, थर्ड सिचुएशन, किसी की negative thought, किसी की negativity, यहाँ पर मुझे ऐसा भी लग रहा है कुछ लोगों के लिए, कि यह आप खुद self अपने analyze किजिएगा खुद के लिए, कि क्या आप बहुँ ज़्यादा negative thought करते हैं, यदि आप बह बिल्कुल भी आप negative thought नहीं करते हैं, सबको let go कर देते हैं, किसी negative चीजों को आप बहुँ जाता हैं नहीं सूचते, let go कर देते हैं, forgive कर देते हैं, तब यह चीजे मुझे लग रही है, थर्ड सिचुएशन के द्वारा किया गया जो भी negativity है, मैं यह सायब कह रही थी और मु देल ने एक से जादा लोगोंने मिलकर आपके लिए कुछ सड़ेंत्र के जैसे किया था और एक negativity आपके तरफ किया गया था, यह moon ritual किया गया था, negative moon ritual, आपके person को कुछ water के द्वारा, ठीक है, कुछ ऐसा दिया गया थे, तरल पदार्त के द्वारा, ठीक है, तो वो चीजे ह यह third party आपके person के life में नहीं है, आप यह वेक्ती अपने आपको third party समझते हैं, आपके person मुझे यहां पर ऐसा लग रहा है कि उनको अपनी गल्दी का एहसास है, ठीक है, recently हम अभी, देखे मेरे throat सब्सक्राइब पर, recently present में, मैं यह देख पा रहे हूं कि गुरु देव जी की क्रिपा हो रही, तो आपके life में mentor आपको guidance मिल रहा है, आपको guidance मिल रहा है, आपके life में कोई mentor या तो आया है, या आने वाले हैं, और आपका लग जो है, अब आपके favor में है, तो आपका जो good karma है, good karma का जो आपको award है, वो मिल रहा है, good karma का reward आपको दिया जा रहा है, परमात कुछ लोग या तो spiritual work में कुछ कर रहे हैं या गॉर्मेंट जॉब में किसी अच्छे पोस्ट पोजिसन पर हैं यह पहुत लोग करने क्यों कि जंडरल रीडिंग है आप कुछ ऐसा अपना खुद का कुछ कारे करते हैं उसमें मुझे नियर फ्यूचर में यह सारी चीजे निं क्यों किजिए और जब मैं यहां पर यह विमून की अनर्जी को जब मैं आप लोगों के लिए चैनलाइज कर रहे थी तो मुझे फ्रोट चक्रम है तो आपके फ्रोट चक्रम पर फ्रोड़ा सापको बर्क करना है लिंग देना है ठीक है फाइट नंबर वैसे भी आपका में हो सकते हैं लिख लिखने वाला को हाल्त कारेयो क्रीरेटीव वर्क और जैसे की मनें आपको बता हुँ आयक कि आयक क्यों क्यारी कर रहे हैं तो वह तयारी में आपको बाधाए ना इसके लिए आप गंणपती जी का पूजन जरूर कीजेगा स्विंगणपती जी अधर्व सीर्ष का पार्ठ हाफ कर सकते हैं सुन सकते बुध्वार को जो हरा धुर्वा होता है ने धुर्वा वो धुर्वा आप अरपन कीज़ेगा गणपती जी के मंदीर में घर में भी ठीक है ये रेमेडिय आपके लिए आ रहा है अब देखे ये जो है जनरल रेडिंग है तो यदि आपसे रिजोनेट करता है तो जरूर ये आपके लिए हो स तो आप लर्न कर रहे हैं आप कुछ पढ़ाई कर रहे हैं ठीक है या कुछ ऐसा जिसे एंबिये है इस तरीके से मुझे नजर आ रहे है तो यहां पर लॉंग प्यूशर में आप जिस चीश को सोच रहे हैं न मुझे पता नहीं कुछ लोगों के ऐसा लग रहा है कि उससे ब के थोड़ा सा वार्तवर अन्य ऐसा लग रहा है थोड़ा सा कहीं पर हाड चक्त नौच से थोड़ा से इस थान से दूसरे सफ जाएंगे तो थोड़ा सा आप यह दुख की रूबूती है यह लोनेस-सकी बात मुझे क flavors के लिए आव्लाएं तक हाड चक्त जो यहां पर नज आपका जो long future तो आप बहुत दीरे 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 करके आपका जो heart chakra block है वो heal हो जाएगा किन से आपकी person के द्वारा ही यहाँ पर आपकी person ही आपकी बहुत care करने वाले हैं ठीक है तो देखे आपके professional life में बहुत ही खुबशूरत energy निकल कर आई है लेकिन यहाँ पर कुछ moon की energy तो है लेकिन यह सारी चीज़े heal हो रही है जैसे remedy है वो आप जरूर कीज़ेगा अब हम personal life के लिए देखते हैं हाँ विल्कुल कुछ लोगों के लिए ऐसा लग रहा है कुछ लोगों के लिए ठीक है क्या आप किसी कार्मिक से deal करें तो आप move on करेंगे कुछ लोगों के लिए क्योंकि एक नमबर है आप पर और कुछ लोगों के लिए ऐसा लग रहा है कि आप यदि married है न तो कोई ऐसे विक्ति जो आपके married life में interfere कर रहे थे वो आपके life से जाने वाले हैं ठीक है लगभग धीरे धीरे करके यहां पर हट रहे ठीक है एक नमबर remedy कीजिएगा समीदेव जी का सटड़े को स्रियनमान जी सलिसा का पार कीजिएगा किसी वास्तविक जरुद मन को कुछ न कुछ आप उनकी help कर सकते हैं अब हम देखते हैं आपके घर के देखे happy family जैसे ही आप य सब्सक्राइब कर सकते हैं तो आपको जरूर रेमेडी सीखनी चाहिए आप रेमेडी सीखने के लिए भी संपर्थ कर सकते हैं तो आपके जो घर का वातावरन है वह बहुत ही खुशियों कुछ get together होने वाला है आपके family में ठीक है इस आने वाले समय में कुछ get together होगा या कुछ आप एक घर चेंज करेंगे ठीक है घर का वातावरन बहुत ही खुशियों भर है यहाप नजरा किसी का बड़े हो सकता है किसी की साभी के सालगीर हो सकती है या कुछ ऐसा engagement किसी को हो सकता है ठीक है तो वहां पर आप काफी उत्साहित रहेंगे काफी बिपुलता काफ काफी इंजोएमेंट आपके लाइफ में आ रहे है ठीक है अब हम देखते हैं में है जो आपका फियर और चैलेंज क्या है आने वाले समय में तो यह है कि किसी इनमेच्योर व्यक्ति ने या तो आपको या तो आपके परसंद को परिसान करने के लिए कुछ ऐसे कुछ ऐसी चीजें की थी या कुछ ऐसा वापर दिया था या कुछ चीज दिया था एक और परसंद को कौल ये मेसेज करके चले कोई जैलेस एउनके बारे में आप ऑर थिंकिंग कर सकते है या आपके परसंद क्याय हसे कुछ कुछ उन्होंने दिया dazu है आपके वो call ये message करना चाते हैं और आपको disbalance करना चाते हैं दूश्री बार कोई ऐसा व्यक्ति जो आपके घर के किसी सदस्य को जबरदस्ती emotionally disbalance करने के लिए वो अपने साथ कारे करने के लिए कह सकते हैं लेकिन ये जो कारे बहुत छोटा रहेगा मतलब पूरा ये bossy energy में हैं और जो भी वेक्ती है ना उनको कुछ भी इससे लाब प्राप्त नहीं होगा इस तरीके की energy है तो आपको fear and challenge यही रहेगा कि आपको कैसे इनसे distance करना है कैसे आपको अपने close one को इनसे दूर रखना है कैसे आपको polite way में इनको मना करना है इस तरीके की energy यहाँ पर इसी हो रही है emotionally balance आपको रहना है overall हम देखते हैं आपके लिए क्या रहा है तो बिल्कुल आप जैसे कि यहाँ पर पूरे cards ऐसे निकले queen of source के energy में आने वाले है देखिए बहुत ही खुबसूरत आज के energy यहाँ पर professional life में आई है कुछ politics में आपको कोई interest है तो वो आपके लिए near future आ रहा है यदि आप किसी भी प्रकार से interest रखते हैं या आप चाहते हैं कि आप आगे बढ़ें तो इस तरीके की भी energy है कि यदि आप किसी ऐसे जिसे नेत्रित्व वाली जहमता है आपके अंदर ठीक है यह आपको पता चलेगा overall जब आप इन सारी श्टकने से निकल जाएंगे न तो आप लोगों की भलाई का कारे तो करते हैं social work भी करते हैं आपके अंदर एक मेत्रित्व की शमता है यह आपको पता चलने वाली है आप स्वैम मतलब बहुत ससत है चाहे आप मेल है चाहे फिमेल है यह आपको पता चलेगा जब इन सारी छोटी छोटी जो disappearance है उससे बाहर निकलेंगे तो दूसरी बात कोई भी पहले जो आपको disappearance कर सकते थे अब नहीं कर सकते क्योंकि आपके औरा के करीब आने में भी उनको डल लगेगा आपके अंदर एक unconditional लोग तो है आप अपने अपनों के लिए रंपनिस्टर लाउस्य करते हैं लेकिन आपको पता चल गया dependence किसके तरह कितना दिस्टर्ञ करना है तो आप का एक जो को ना है यहाँ पर हॉण's तो यहां पर मुझे मतलब इतनी अच्छी रिसी यह आप घर महुचने था और हैं कि बहुत लंबे समय से आप वर्क कर रहे हैं आप अपने घर परिवार में जिसे एक घर फैमिली के साथ नहीं बाहर जाना या फैमिली के साथ समय वाला है ठीक है उनको उनके कर्मकाफल यहां पर भी नजरा रहे हैं आप यह पर गाइडेंस लेते हैं ठीक है तो यह रीडिंग काफी पावर्फुल रहती है और बहुत ही खुबसूरत रीडिंग आपकी निकल कर आया है जिन से बीजनेटर करें अजीन से रिजनेटर करती है तो जिन से रिजनेटर करती है वह बिल्कुल रख लीजेगा गाइडेंस dusty तरह और यदी जो आपसे रिजनेटर सुद्धबसाइड के लिए आप की लिए है मंतली आपके लिए गाइडेंस के लिए आप कर सकते हैं आपके लिए अपर मार्डवसन हैं एक काड़ी हासे लूंगी ठीक है आपको गाइडेंस करत होगा ऐसे लिए लोगो सकते हैं यह दो मैं यह जरूर बताऊंगी यह बहुत प्रेंट से आपके घर के किसी सदस्य को उनकी पॉजिटिविटी को उनकी विनम्रता को प्रभावित करना चाहते हैं यह उनके साथ मिलकर अपने भागे को जगाना चाहते हैं इस तरीके की भी अनर्जी है ना देखिए यहाँ पर भी आ क्लोज बन का कार्मी कनेक्शन है पुरी तरीके से हील हो गया है बहुत पहले से हील हो गया लेकिन यह मुझे दो फिमेल भी नजर आ रही है तो आपको थोड़ा ध्यान रखना है अपने घर में धूनी जरू लगाई है ना धूनी जो लगाते हैं जैसे धूप का धूनी वो स्थिती है अप्रारंब हो रहा है और आपको आपके गुट कर्म का फ़ल मिलने वाला तो आपको वैसे भी आपके प्रोफेशनल लाइप बहुत अच्छा है पीड़ा से आप गुजर चुके हैं आप में से कुछ लोग चूजर्वन हो सकते हैं तो आपकी स्प्रिच्वल य अपके निकल कर आई है तो उमीद है आपको यह जो इस प्रेड़ पसंद आया होगा यदि आप कमेंट करेंगे तो बहुत से ऐसे इस प्रेड़ लेकिन यह इस प्रेड़ और एक मून की अनर्जी वाला जो इस प्रेड़ वह मेरे लिए बहुत खास है वैसे सब भी है अभी प्रेड़ से ज़्यादा देखिए जितना देखेंगी जितना आप एक मेंट करेंगे जितना हमारी फैमिली बढ़ते रहेगी उतने ही आपको गाइदेंस प्रोवाइट होते रहेंगे बाबाजी की क्रिपा सदा बनी रहे माता जी की पासा बनी बहुत है